मत्रा जिले के गाउं महुवन में योगेस ब्यासने की केसर की खेती केसर की महक से महक उठा पूरा छेत्र जिला मत्रा के गाउं महुवन में योगेंद्र ब्यास ने इस वर्स परंपरागत खेती न करके अमेरिकन केसर की खेती की है जिसमें मत्रा जिले के किसान भी केसर की खेती के लिए उताबले हो रहे हैं वही किसान योगिन ब्यास ने पुलिस की आवाज न्यूज पर बात करते हुए खेती की सुरुवात कैसे की जाती है इसके जाया जिसमें अक्टुवर महीने के पहले सब्ता महीं केसर की ववाई की जाती है और लगबग एक फुट की दूरी पर इसका बीजबोया जाता है विजबोने से पहले किसान को खेत में सिचाई के टाइम देशी गोवर किखा डाली निचाहिए पेड होने के बाद खत पर वार होने पर दो या तीन नराई गड़ाई एबं पांच से छे वार मीठे पानी की सिचाई होती है और सिचाई के बाद यह तोड़ने योग्य पांच से छे महिने के अंदर हो जाती हिमत लगवग मंडी का भाव साट जार रुपए प्रत किलो बताया सर आपका सुब नाम मेरा नाम जोगिंद्र व्यास है जी गाउं का नाम गाउं का नाम महुगन है जिला जिला मत्रा है तो सर जो आपने ये केसर की खेती किये आप ही की खेती है हाँ जी मेरी खेती है तो सर क्या आप बता पाएंगे आपने इसकी शुरुगात की सर किस तरी कहां से मिली सलाह मिली और वहीं से वीज उकलब दुगाय वाता है अब की बार तो मुझे यह बहुत लाका किलो के हिसाप से आदा किलू बीज एक विगा के लिए तो सर आप पनी उसके तयारी होती इसके सबसे पहले अक्टूर्ट साइब के पहले सपता मैं जटाइ करके तयार करके देशी गोवर ख़ाट डालक करके इसकी तयार किया है अजसर देशी खात क spar गालवा इसमें जएवेख्षाट, और भी खात होते हैं उसके कोई जलत पड़ती है या उनली देशी कोई पड़ती है तोड़ने योगी चैसाप मेने हो जाती है तो इसके लाबा और भी कोई इसके बारे मोर को जानकारी दे पाएंगे जैसे किसान वह यह चाहते हैं लिए मंदी में जाना भी और बेचना भी मुश्कल है अब जैसे अखेले किसान है इस छेत्र से तो सर आप किस को बेचने के लिए आपको ब्यापारियों से मंड़ी में बात्चीत हुई नहीं हुई अभी तक मेरी जहां से मैंने वीज खरीदा है वो लोग मेरे 400 केशर को ले गए गए दिली में वो देली में हमने बेचा है तो सर यह लगा कितने क्या रेट का जाता है लगा यह शाट हजार लुप एक लुटक विकरा है इस समय साथ हजार लुटक विगरा है झाल टुझा झाल झाल